गुद मॉर्निंग तो अल देर स्टूरेंट्स तोड़े आंग गूंग तो टीच मैथमेटिक्स अव क्लास एथ एक्सरसाइज 12.4 एक पापुलेशन एक टाउन के बता रहा है यह 8,75,000 था और इंक्रीज कर रहा है यह 2% के रेट से पर साल पर इयर पापुलेशन टू इयर्स में क्या होगा बताना है प्रेस्चन नमबर फर्स्ट है प्रिंसिपल अमाउंट दिया गया है रेट दिया गया है टाइम दिया गया है तो एक वल्स टू पी इंटू 1 प्लस आर अपान 102 ती पावर एन अब देखे इसमें हम क्या करेंगे हमें अमाउंट पता है प्रिंसिपल अमाउंट कितना है एट सेवन फाइव ट्रेपल जीरो इंटू वन लस रेट कितना दिया गया है टू अपान 100 तू दिपावर एन की वैल्यू है टू इयर्स टू हो जाएगा एट सेवन फाइव ट्रिपल जीरो और यह हो जाएगा टू बन जा टू फिप्टी यानि फिफ्टी वन अपान फिफ्टी स्क्वेर अब इसको सॉल्ब कर लेंगे तो यह क्या हो जाएगा एट सेवन फाइव ट्रिपल जीरो इन्टू फिफ्टी वन इन्टू फिफ्टी वन अपान फिफ्टी इन्टू फिफ्टी वन जीरो टू जीरो इसको सॉल्ब करेंगे तो आजाएगा नाइन वन जीरो थ्री फाइग जीरो यही हमारा आंसर होगा नाइन लेक टेन फिफ्टी हो जाएगा यह हमारा आंसर होगा क्वेस्टन नमबर टू देखते हैं टू येर से गो दो साल पहले पापुलेशन एक टाउन की थी एट्टी थाउजन अगर साल आना उसमें इंक्रीज दो सालों में एक साल में फाइप परसेंट हुआ फास्ट येर में सिकेंड में फोर परसेंट हुआ तो आपको प्रेजन पापुलेशन बताना पड़ेगा तो दो बार हम इसको निकाल लेगा अब इसमें देखे आरवन फाइप परसेंट है आरटू फोर परसेंट है तो अमाउंट हम पहले साल का निकाल लेते हैं देखे एटी थाउजन वन प्लस आरवन कितना है फाइप परसेंट अपान ये फिर्स्ट इयर में है फिर्स्ट पहले साल फिर्स्ट इयर में क्या होगा इतना और एन तो हमारा एक है फिर्स्ट साल एन वन एक एक साल का अलग अलग निकाल रहे हैं तो यह कितना हो जाएगा, 5, 1-5, 20, तो यह हो जाएगा, 80,000 20, 1-20, 20, 1,0-0, 10, 0 cancel हो गया, यह आगया, 80, 84,000, फिर्स्ट येर में आगया, 84,000, अब second year में निकाल देंगे second year में क्या होगा यह हमारा amount जो होगा यह principal हो जाएगा 84,000 principal amount हो जाएगा एक साल के लिए निकाल रहे हैं और rate इसका rate कितना दिया गया है second year वाला 4% तो हम इस तरीके से formula apply fit से कर देंगे यहां 84,000 into 1 plus rate कितना है 4 upon 102 the power 1 25 तो यह कितना हो जाएगा 84,000 into 1 plus 4 यानि 26 upon 25 हो जाएगा इसको solve करेंगे तो यह आ जाएगा 87,360 यह हमारा answer होगा next question number 4 देखते हैं question number 4 है एक machine को purchase किया गया यानि खरीदा गया 4,37,500 में अगर इसकी value 8% पर इनम depreciate हो रही है तो इसमें क्या होगा इसकी value क्या होगी 2 साल बाद देखिए formula सेम होगा इसमें minus होगा depreciate मतलब कम हो रहा है यानि घट रहा है principle इतना दिया गया rate 8% है time 2 years है तो यह क्या हो जाएगा 4,37,500 1 plus rate है 8% upon 100 into यह देखिए इसमें minus लगेगा यहां यह ध्यान देने वाली बात है क्योंकि depreciate हो रहा है इसलिए यहां minus लगेगा प्लस नहीं लगेगा यानि 1 minus rate upon 100 formula देखिए यह होगा अगर depreciate हो रहा है तो पी bracket में 1 plus 1 sorry 1 minus 1 minus R upon 100 to the power N तो इस तरीके से N हमारा कितना है 2 है तो यहां 2 हो जाएगा अब देखें यह कितना हो जाएगा 4,37,500 into 100 में से 8 गया 92 upon 100 का square यह कितना हो जाएगा 4,37,500 into 92 into 92 upon जो 100 है यह दो 2 times 100 into 100 होगा 1,0,2,0,1,0,2,0 cancel हो गया यहां 100 बचा यह कितना आजाएगा इसको जब solve करेंगे तो यह आजाएगा 3,7,0,3,00 यही हमारा answer होगा question number 7 देखते हैं the population of certain city इतना था 2,16,000 था 2030 के last year में last day में था फिर 2014 में 7% increase करता है फिर 2015 में 10% decrease करता है तो 2015 में उसका population बताईए यह था 2013 में अब 2004 2014 में 2014 में क्या बता रहा है increase करता है rate क्या है 7% increase करता है तो हमें बताना है 2014 में population क्या होगा principal amount हमारा कितना हो जाएगा 2,16,000 यह हो जाएगा उसके बाद 1 plus rate कितना बता रहा है 7% increase हो रहा है इसलिए add हो रहा है अपान 100 to the power n का मतलब 1 किवल n तो एक साल के लिए ही है 2014 के लिए है तो 1 यह हो जाएगा इसको solve करेंगे 2,16,000 इंटो 100 इंटो 107 अपान 100 यह हो जाएगा total 2,31,120 अब देखे for 2015, 2050 के लिए यह principal amount हो जाएगा तो हम यहाँ भी 2015 में rate क्या हो रहा है 10% है लेकिन यह क्या कर रहा है decrease कर रहा है यानि minus करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा principal amount हमारा क्या है 2,16,000 इंटो 1 प्लस rate यानि 10 अपान 100 to the power 1 और यहाँ देखे माइनस होगा फिर से भाई यह फिर से देखे यह हो जाएगा 2,1,2,16,000 1-10 upon 100 to the power 1 एक साल के लिए निकल रहा है तो यह क्या हो जाएगा 2,16,100 में से 10 गया 90 upon 100 1020 cancel हो गया अब आगे देखते हैं यह आजाएगा 208008 यह हमारा आंसर होगा जब इसको solve करेंगे था question number 11 देखते हैं यह purchased old machine 48,000 में purchase करता है तीन साल बाद वो depreciate होता है उसका दाम 41,154 पहुंच जाता है तो find the rate of depreciation देखे amount को हम इतना मानते हैं principal amount यह हो गया तो a equals to p into 1 plus r upon 100 to the power n तो देखे a कितना है 48,000 है equals to यह कितना है 4,1,1,5,2 48,000 1 plus rate कितना है निकालना है हमें upon 100 to the power n into p कितना है p multiply में होगा तो यह 4,1,1,5,2 तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा 1 plus rate upon 100 to the power n इसको एक साइटर कर देते हैं और उसको 48,000 upon 41,152 r हमें पता है निकालना है यह n हमें पता है n हमें इसको रख लेंगे 3 देखे यह n की जगा हम 3 लिख लेंगे अब देखे हम क्या करेंगे 1 plus r upon 100 to the power 3 इसको जब कैंसल करेंगे तो यह आजाएगा 6,8,000 upon 6,859 कैसे देखे हैं 6 से दोनों को डिवाइड करेंगे 6 से दोनों को डिवाइड करेंगे तो यह और हम यह जानते हैं कि यह कितना है 20 का क्योब है और यह 19 का क्योब है तो 1 plus r upon 100 दोनों का क्योब हटा देते हैं तो यह किसके बराबर आएगा 20 upon 19 के तो r upon यहां से हमें r upon 100 निकाल लेंगे कितना 20 upon 19 minus 1 तो इस तरीके से यह कितना आजाएगा r upon 100 equals to 20 में से 19 गया 1 upon 10 1 upon 10 को इधर देखिए लास्ट फिर से लग इसको इसमें कुछ मिस्टेक हो गया है हो गया था यानि जो माउंट हमें रखना था उसको मने प्रिंस्पल कर दिया था इसलिए मिस्टेक आ रहा है देखी क्या होता है और देखिए इसमें प्रिंसिपल यह है इमाउंट यह है a इक्वल स्टू p इंटू 1 प्लस आर अपान हंडे टो दिपावर एंट इमाउंट कितना है 41154 इक्वल स्टू पी कितना है 48,000 प्लस आर अपान हंडे टो दिपावर 3 एंट 3 यहर्स दिया गया इसमें 3 यहर्स देखें इसमें क्या हो जाएगा 4, 1, 1, 5, 4 अपान 4, 1, 1, 5, 4 अपान 48,000 इक्वल्स टू 1 प्लस R अपान 100 तू दी पावर 3 अब देखें ये क्या हो जाएगा 6 से दोनों को डिवाइट करेंगे तो ये आजाएगा 6, 8, 5, 9 अपान आजाएगा 8,000 उक्वल्स टू 1 प्लस R अपान 100 क्यूब अब देखें यहाँ ये किसका है ये उपर वाला 19 का क्यूब है और नीचे वाला 20 का क्यूब है और ये हो जाएगा 1 प्लस R अपान 100 का क्यूब तो 1 प्लस R अपान 100 उक्वल्स टो 19 अपान 20 तो R अपान 100 येँब सटो 19 अपान 20 मैनस 1 तो R अपान 100 अपान 20 minus 1 minus 1 अपान 19 minus 1 upon 20 हो जाएगा तो आ रहा गया 100 upon 20 minus में 5% आ रहा है वो भी minus में minus क्या सो कर रहा है depreciate हो रहा है depreciate हो रहा है यानि घट रहा है यानि decrease हो रहा है decrease हो रहा है यानि 5% decrease हो रहा है इसी के साथ यह exercise complete होता है thank you so much